नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। जौनपुर में मंगलवार को आकाशीय बिजली गिरने से दो किशोर की मौत हो गई, वहीं महिला समेत दो झुलस गए। घटना सुजानगंज थाना क्षेत्र के तीन गांवों में मंगलवार की दोपहर बारिश के दौरान गिरी आकाशीय बिजली के दौरान की है। इस दौरान आकाशीय बिजली की चपेट में आने से दो किशोर झुलसकर मर गए, वहीं महिला समेत दो लोग गंभीर रूप से घायल हैं। उन्हें उपचार के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि भीलमपुर गांव निवासी चौदह वर्षीय बसंत शर्मा पुत्र अमृतलाल शर्मा अपने हम उम्र सौरभ गुप्त पुत्र कृष्णचंद के साथ आंधी में गिरे आम को बीनने के लिए घर से करीब 200 मीटर दूर स्थित बाग में गया था। उसी समय गरज चमक के साथ बरसात शुरू हो गई। भीगने से बचने के लिए दोनों आम के पेड़ के नीचे बैठ गए। इसी दौरान आकाशीय बिजली गिरी, जिसकी चपेट में आने से दोनों बुरी तरह से झुलस गए। पता चलते ही मौके पर पहुँचे परिजनों ने दोनों को आनन फानन में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुँचाया। डॉक्टरों ने देखते ही मृत घोषित कर दिया। दोनों किशोर की मौत से उनके घर में कोहराम मचा हुआ है। मृत बसंत तीन भाइयों में मझला था। वह आठवीं कक्षा की पढ़ाई कर रहा था। सौरभ दो भाइयों और दो बहनों में सबसे छोटा था। वह सातवीं कक्षा का छात्र था। बौरई गांव की रेखा देवी पत्नी सुनील यादव घर के बाहर लगे हैंडपंप पर कपड़े साफ कर रही थी। अचानक बिजली कड़कने पर वह घर में भागने लगी। उसी समय बिजली से वह झुलस गई। उधर पोखरा निवासी 16 वर्षीय रजनीश यादव घर से कुछ दूर आम के बाग में आम बीनने गया था। वहीं आकाशीय बिजली की चपेट में आने से झुलस गया। दोनों का सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में उपचार चल रहा है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।